नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका the HD news देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं देवाशीष कुमार। बिहार की राजनीति इस वक्त ठंड के मौसम में भी इसकी अगर टेम्परेचर की हम बात कर ले तो ये हाई होता दिख रहा है। लगातार बयान और आरोप और प्रत्यारोप एक दूसरे के तरफ से आ रहा है, लेकिन एक खास बात जो इस वक्त बिहार की राजनीति में तैरती दिख रही है वो है चौदह जनवरी। जी हां, सबके मुंह से एक ही बात निकल रही है कि आखिर चौदह जनवरी के बाद यानी खरमास के बाद बिहार की राजनीति में क्या होने वाला है। एक अहम मुद्दा बना हुआ है, अहम सवाल बना हुआ है। आज ही JDU ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लगातार विपक्ष पर जोरदार निशाना साधा है। तमाम मुद्दों पर बातचीत करेंगे और इस वक्त बातचीत करने के लिए हमारे साथ RJD के पूर्व एम एल सी और RJD के सीनियर लीडर आजाद गांधी मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। सर, भूपेंद्र यादव ने कह दिया है कि आ, लगातार जिस तरह से चौदह तारीख जो खरमास की बात हो रही है तो उसमें कुछ बड़ा बदलाव हो सकता है, उसकी बात को आप किस तरह से लेते हैं, क्या कहेंगे RJD की तरफ से, क्या कुछ कहना है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लोग जब से लालू यादव और राबड़ी देवी चीफ मिनिस्टर थी, इन लोगों ने अपना जनाधार बनाने के लिए एड़ी चोटी एक किया। पूरे भारत में इसका क्या जनाधार बना नहीं बना मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन बिहार में इन्होंने पूरी ताकत लगाई और इस ताकत का परिणाम देखे कि विधानसभा का जब चुनाव हुआ और इस विधानसभा के चुनाव में भी हिंदुस्तान के तमाम केंद्र के मंत्री, यहाँ तक कि राज्यपाल भी लोग कैंपेनिंग किए हुए थे, जबकि प्रोटोकॉल नहीं कहता कि राज्यपाल को प्रचार करना, लेकिन आंतरिक रूप से तमाम ताकतें, ये जो देश की एन डी ए की जो ताकत थी लगी हुई थी लालू यादव को उखाड़ने के लिए। अब देखिए परिणाम क्या हुआ, हम एक बड़ी पार्टी के रूप में उभरे। सरकार कैसे बनी आप खुद जान रहे हैं, क्योंकि आप ही आपका ही बयान आया था, आपका ही परिणाम हम लोगों को देखने को मिला था कि महागठबंधन पूर्ण बहुमत की ओर अग्रसर है, इतना सीट आएगा, सीट सरकार बनाने से ज़्यादा सीट हम लोगों को आ रहा था। क्या हुआ, दो बजे तक हम सरकार बनाने के एवज में थे, एक सौ पच्चीस सीट आ रहा था, और दो बजे के बाद केंद्र से कैसा डायरेक्शन इन लोगों को मिला कि तमाम नेता, यही भूपेंद्र यादव जो अपने आप को जनाधार का नेता समझते हैं, राजस्थान में इनका कोई अपना पकड़ नहीं है। राजस्थान में लोग जानता ही नहीं कि who is Bhupendra Yadav, किसी न किसी रूप में इनको यहाँ प्रभारी बना दिया।
भूपेंद्र यादव किस आधार पर कह रहे हैं कि RJD से चौदह के बाद बहुत सारे विधायक हमारे खेमे में आ रहे हैं? आखिर कोई तो आधार होगा ना। आप लोग आप लोग के पास क्या इसका कुछ है आधार?
देखिए, ये तो चौदह के बाद पता चलेगा कि भूपेंद्र यादव सही बोल रहा है कि हम सही बोल रहे हैं, कि श्याम रजक सही बोल रहा है, कि तेजस्वी यादव सही बोल रहा है। हम लोग तो एक फार्मूला,
श्याम रजक को तो आप लोग चुप
हम लोग एक ही फार्मूला पर चलते हैं कि अगर टूट का रास्ता अगर हम लोग देखेंगे, तोड़ने का रास्ता, तो ये सरकार दस दिन के अंदर टूट जाएगी। क्योंकि तमाम लोग, जब मैंने आपको पहले भी बताया था कि कई लोग, कई विधायक इस एन डी ए गठबंधन के, राष्ट्रीय जनता दल को जो हमारा महागठबंधन है, सरकार बनाने के लिए प्रेशर दे रहा। मैं नहीं दे रहा हूँ प्रेशर कि आप सरकार बनाइए, मैं आपके साथ आने के लिए तैयार हूँ। ये भूपेंद्र यादव विकास होना चाहिए, नंगा नाच, खुला छूट जिसको कहते हैं, इसी का पदाधिकारी पकड़ा जा रहा है। न्यायालय में न्यायालय के कर्मचारी घूस लेते पकड़े जा रहे हैं। एक चपरासी भी नीतीश कुमार के शासनकाल में कोई सुनता नहीं है विधायक की बात। अंतिम में लाचार होकर के नीतीश कुमार पटेल भवन जो पुलिस मुख्यालय है वहां जाकर के कंट्रोल कर रहे हैं, वहां होने वाला नहीं है। स्थिति बिहार का बद से बदतर है। ये जो तीसरे दरवाजे से जो सरकार बनी है ये ज़्यादा दिन चलने वाले नहीं है। चौदह तारीख के बाद यह जब भूचाल आएगा तो आपको पता चलेगा कि भूपेंद्र जी की हालात क्या रहेगी।
अच्छा, JDU में आज प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया था। प्रेस वार्ता में ललन सिंह भी मौजूद थे। उन्होंने तेजस्वी यादव को ये कहा कि पहले तेजस्वी यादव पढ़ लिख लें, उसके बाद हम लोगों पे आरोप लगाएं। क्या कहेंगे उसके बारे में?
देखिए, जो ललन सिंह जी हैं, माननीय सांसद मुंगेर के, ये अपना इनका कुछ नहीं है, बोली काफ़ी है। तेजस्वी यादव तो ऐसा पढ़ा लिखा लीडर है कि अगर एक महीना तक अंग्रेजी में, जो कई भाषा का भाषा का ज्ञाता है यह व्यक्ति, ये नहीं होता कि हम ग्रेजुएशन कर लिए, बहुत से ऐसे भी देश में हमारे ग्रेजुएशन लोग हैं जो क्या स्थिति आप भी जान रहे हैं। लेकिन तेजस्वी यादव में जो शैक्षणिक योग्यता है, जो कला है, कई भाषाओं का, यह तुलना बिहार में अभी बहुत कम लोग करने वाले हैं। आप देखिए जिस तरह से वशिष्ठ नारायण सिंह पुराने नेता थे, जनता दल यूनाइटेड फाउंडर मेंबर कहा जाता है पार्टी का, उसको आज बुढ़ापा के समय में कैसे अपमानित किया लोग, जबरदस्ती हटा दिया। जातीय समीकरण बनाना ये चाह रहे हैं कि कुशवाहा मेरे हाथ से निकल गया। कई कुशवाहा के सीनियर लीडर थे, लेकिन नीतीश कुमार रबर स्टाम्प पर विश्वास करता है। रबर स्टाम्प व्यक्ति को कैसे हम अध्यक्ष बना दें, इस पर विश्वास करता। हम लोगों को काफ़ी दुख हुआ कि वशिष्ठ नारायण सिंह इतने पुराने लीडर, पार्टी को जीवित रखने वाले, उसको भाई फोर्सली इस्तीफा दिलाया गया। आप सब बात जानते हैं कि काउंसिल की मीटिंग इन्होंने क्यों बुलाई थी,
JDU तो कह रहा है कि युवा टीम हम बना रहे हैं उमेश कुशवाहा को लाकर।
तो जितना बुजुर्ग है उनको हटाने दे भाई।
नीतीश जी तो पहले अपने मुख्यमंत्री किसी युवा को बना दे, तने समझे कि युवा टीम है, जिनका उम्र पचहत्तर बरस से ऊपर है वो क्या आगे बिहार को चला पाएंगे। युवा नेता तो तेजस्वी यादव है, उनके हाथ में सत्ता की चाबी सौंप दे, देखिए विकास कैसे करेगा। हम लोग काफ़ी खेद महसूस कर रहे हैं जो बुजुर्गों का अपमान जनता दल यूनाइटेड में हो रहा है। हम लोग काफ़ी, चूँकि मामला इन लोगों का इंटरनल मामला है तो हम लोग ज़्यादा इस पर टिप्पणी नहीं कर सकते हैं, लेकिन तकलीफ तो होता ही है कि किसी सीनियर लीडर को ज़बरदस्ती आप इस्तीफ़ा करा दीजिएगा।
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आजाद जी। तो साफ तौर पर इस वक्त आजाद गांधी को आप सुन रहे थे। लगातार जिस तरह से JDU जो है वो RJD पर हमलावर है, इसी को लेकर जवाब किया कि चौदह तारीख के बाद स्थिति क्या कुछ होगी ये तो खुद बीजेपी या JDU को पता चल जाएगा, ये कहना है RJD के सीनियर नेता आजाद गांधी का। अपने सहयोगी राजेश कुमार के साथ मैं Devashish Kumar, The H D News, Patna.